दोस्तों कल अफगानिस्तान और सेलिये के मैच में विरेंदर सहवाग ने मैक्सवेल के लिए जो रिखा उसके बाद मैक्सवेल ने अपनी टीम के लिए जो परफॉमेंस दी है ये मैच हमेशा के लिए यादगार बन चुका है और कल का मुकाबला ICC World Cup के इतिहास में सबसे र पानवे रन का पीछा करते हुए मैक्सवेल ने 201 रन बना कर अपनी टीम को जिताया है और जिस तरीके से विरेंदर सहवाग ने मैक्सवेल के लिए एक भविश्य वारी करी वो सच भी हो गई चलिए जानते हैं इस रिपोर्ट के बारे में नमशकार में नामें प्रदीप सैनी और आप देखरें 24 Facts Info ICC World Cup के इतिहास में अफगानिस्तान के खिलाफ मैक्सवेल ने जो डबल सेंच्री लगाई है वो किरकेट इतिहास में सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो गई है जैसे कि अब जानते हैं कि अस्टिलिया के टीम के लिए मैक्सवेल एक आलराउंडर प्लेयर हैं और कल उन्होंने अपने दम पर अफगानिस्तान को धूल चटा दी और जिस तरीके से वो अपनी टीम के लिए खड़े रहे चोटिल होने के बावजूद भी मैक्सवेल जिस तरीके से अपनी टीम के लिए खेलते रहे वो काबले तारीफ है जिहां मुंबई के वान खेड़े में हो रहे अफगानिस्तान और उस्टिलिया के मैच में जब उस्टिलिया 91 रन पर 7 विगेट खो चुकी थी उस वक्त आल राउंडर मैक्सवेल और कैप्टन पैट कमिंस पिछ पे खड़े हुए थे और ऐसा लग रहा था कि उस्टिलिया 500 रन के अंदर ही सिमिट जाएगी तब ही इसी मैच के दोरान भारत के पूर्व क्रिकेटर विरेंदर सवाग ने एक भविश्य वाड़ी करी इसमें विरेंदर सवाग ने कहा कि जिस तरीके से मैक्सवेल की कैच छूटी है और दूसरा उनका LPW पर रिव्यू लेने के बाद जीवंदान मिला है ऐसा लग रहा है कि मैक्सवेल पर माता आ गई है और सहवाग ने इस बात को अपने ट्विटर पे लिग दिया उन्होंने लिखा कि अफगानिस्तान ने तो आग लगा रखी है लेकिन मैक्सवेल ने LPW को रिव्यू लेने के बाद जो सर्वाइक किया है उनके उपर अब माता आ गई है उसके बाद मैक्सवेल ने जिस तरीके से खेलना चालू किया उसके बाद अफगानिस्तान उनको नहीं रोग पाई जी हाँ मैक्सवेल की 200 रन की पारी हमेशा के लिए यादगार बनी रहेगी लेकिन मैक्सवेल जिस तरीके से कल टीम के लिए खेलते रहे वो चोटिल होने के बाद भी अपनी पिछ पर खड़े रहे उनकी बैटिंग देखने के बाद बड़े बड़े खिलाडी उनके फैन हो गए है वहीं पर सचिन तेंदूर कर जब ग्राउंड बे आए तो मैक्सवेल ने उनके पैड तक छूलिये हमने कल देखा कि मैक्सवेल दर्द के साथ अपनी टीम के लिए खेल रहे थे आपका इसके बारे में क्या बोलना है प्लीज कमेंट शिक्रिण बदाओ वीडियो चलेगी तो लाइक करके शियर कर दो